आज मैं बनाने वाली हूँ ग्रीन चटनी मूली के पत्ते से बनाएँगे। पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो चटनी को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सर जार लेंगे और मैंने यहाँ मूली के पत्ते लिया है। बीच में का छोटे छोटे पत्ते होता है ना, इसको मैंने निकाल लिया है और अच्छे से धुल लिया है। धुलने के बाद इस तरह से हम कट करके इसमें डाल देंगे। कट करने से चटनी जल्दी से पीस जाएगा। तो हमने यहाँ मूली के पत्ते को भी ले लिया है। अब इसमें हम लेंगे एक मुट्ठी भर के धनिया पत्ती लेंगे। तीन से चार हरा मिर्च इसमें लेंगे हम। तीखा ज़्यादा बनता है तो अच्छा लगता है इस तरह से चटनी। तो मैं ज़्यादा तीखा बना रही हूँ। एक से दो इंच अदरक लेंगे हम। अब हम इसमें डालेंगे नींबू। मैं नींबू को काट के आधा नींबू इसमें डाल रही हूँ। अब इसमें हम डालेंगे बहुत थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे। छोटे चम्मच से आधा चम्मच खड़ा जीरा डालेंगे। बहुत थोड़ा सा हम काला नमक डालेंगे इसमें। सफ़ेद नमक डालेंगे। एक चिटकी हींग डालेंगे इसमें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें एक कप पानी डालेंगे और पानी डाल के ढक्कन लगा के हम अच्छे से चटनी को पीस लेंगे। बिल्कुल बारीक पीसेंगे। हमने यहाँ बिल्कुल चटनी को अच्छे से पीस लिया है। अब इसे एक बॉल में निकाल लेते हैं। ये चटनी बनके तैयार हो गया है। ग्रीन चटनी मूली के पत्ते से मैंने चटनी बनाया है, बहुत ही टेस्टी बनाया है। आप इस तरह से ज़रूर बनाइए, एक बार ट्राई करिए और मनपसंद पकौड़े के साथ खाइए। ख़ास तौर से ये राम लड्डू के पकौड़े के साथ खाया जाता है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा।